हेलो स्टुडेंट्स तो आसा करते हैं आप लोगा पढ़ाई बहुत अच्छा चल रहा है पेसी एग्जाम के लिए तो अम लोगा फर्स्ट वीडियो आ चुका था स्टुडेंट्स के उपर जहां पर हम डिसकस किये थे कि कौन-कौन सा टॉपिक फर्स्ट टॉपिक के अंदर पेसी के अंदर इंपोर्टेंट है कौन-कौन सा जगा को बहुत अच्छा से देखना है तो उस वीडियो में कुछ पार्ट को छोड़ दिये थे जुसको हम लोग य और यह मेरा स्वाल मेकनिक्स का सेकेlt पाट है तो आज हम डिसकस करेंगे की सिया स्त्रेंथ्ट ऑफ स्वायल के अंदर कौन-कौन सा टॉपिक बहुत इंपोर्टेंट है इसके बाद आर्थ पेसर के बोलेंगे वो topic को individually जाकर बहुत अच्छा से कोई extended book लेकर या exam type करके वहां से पढ़ना है और यहां से जो भी question आएगा हम ऐसी और कर सकता है कि maximum number of question यह जो topic हम बोल रहा है यहां से ही आता है या आएगा तो ज्यादा बात नहीं करेंगे start करेंगे आज का lesson तो आज हम लोग क्या देखेंगे पहले shear strength of soil का कौन सा जगा बहुत important है तो shear strength of soil के अंदर जो more circle of stress है ठीक है more circle के जो diagram है फिर उहां पर क्या major principal stress, minor principal stress, normal stress, CR stress यह सब जो diagram है और यह जो formula है यह formula को बहुत अच्छा से देखना क्योंकि यहां से बहुत थोड़ा होड़ा numerical या diagram से related कुछ question आयाता है इसके बाद maximum minimum CR stress in more circle कहां पर होता है यह भी बहुत बहुत question में दिया गया है तो इसको इसको एक बाद देखना फिर failure envelope क्या होता है failure envelope कैसे create होता है उसको एक बाद देखना फिर देखना कि जो हम लोग का shear strength measurement करने के लिए जो formula होता है जो हम लोग का method होता है या test होता है वहां से हम लोग का चार्गो टेस्ट है कि जायर से कि direct shear test, triaxial shear test, unconfined compressive test, यह चार्गो ट test कौन सा soil के लिए किया आता है कौन-कौन सा apparatus लगता है फिर इसका formula जो होगा इसको देख लेना हम recommend करेंगे individually इसको देखने के बाद जो triaxial shear test है इसको बहुत अच्छा से देखना क्योंकि triaxial shear test PSC के अंदर बहुत ज्यादा पूछा जाता है ठीक है तो यहां से कौन-कौन drain test और confined undrained test देखना है ठीक है तो यह तीन गो टेस्ट को अच्छा से देखने के बाद हम लोगा और एक रह जाएगा जो की मेरा skimton poor pressure होता है यह क्या होता है यह formula से हम लोगों क्या-क्या मिलता है यह formula के अंदर क्या-क्या बोला गया है यह सब देखना फिर stress strain behaviors of sand एक तीन को देखना ग्राफ है तो इनको ग्राफ से stress strain behavior जो आता है उसको अच्छा से देखना क्योंकि यहां पर एक बार question आएगा और आसा करते है इसी बार यहां से question आएगा ठीक है तो वहां से एक जाकर एक देख लेना है जो भी डियाग्राम है इसके बाद हम दिसक्स करेंगे कि जो आर्थ प्रेशर है आर्थ प्रेशर के अंदर क्या-क्या हमारा important है कौन-कौन सा चीज पढ़ना है आर्थ प्रेशर का सिलेवास बहुत बड़ा है मगर बहुत ज़्यदा चीज हमको नहीं पढ़ना है जो जो चीज यहां पर पढ़ना है वो है Rankines और Coulomb's theory क्या होता है फिर active pressure and passive pressure क्या होता है प्रेशी आर्थ प्रेशर in rest condition क्या होता है उसका इंडिविजाल सब formula देखना इसके बाद tensile zone क्या होता है फिर unsupported vertical card बहुत important है यह directly पूछा जाता है कि unsupported vertical card का जो formula है वो बोलो तो और और एक चीज हम बोलेंगे यह note-down करकर रखलो कि जो मेरा active state ह होता है वह compression होता है या passive state को मेरा tension होता है या कौन सा चीज होता है इसको अच्छा साथ देखना कि क्या बुला जाता है पिर इसका individual हरे इका formula बहुत अच्छा से याद रखना और जो प्रेशाट diagram है जो प्रेसर diagram active बातपरेशर और प्रेसिव बात प्रेसर करने के बाद जै स tapi निक्स्ट क्या है नेक्स्ट हम लोगा好吃 of slob यह एक बहुत इंप और बहुत ऐस्ट फूंच यह या यहां पर लिख दिया है कि जो फर्मूला यहां से बार बार पोशिचेंट भी श्या को अच्छा सैरेट करना हार एक टाम को धिख लैना और फेक्टर आफड़ रसफिक क्या होता है फी स्पर इंस लौप कौन rema में किया तो उसको देखना कौनसा सोल के लिए कौनसा स्वाइशन कि या जय रहता है इसको भी देखना फिर जो हम लोग के infinite slope है और finite slope है उसको उसका जो condition है कि कौन सा condition के अंदर finite slope होगा कौन सा condition के अंदर infinite slope होगा उसको भी एक बार अच्छा से देख लेना ठीक है next हम लोग देखते है next हम लोग का क्या है foundation का part है तो foundation के part के अंदर हम लोग को देखना है कि type पौलता है सबंसिंदेंगों यह तैप का फॉर्मूला से जैसे कि सर्कुलार फॉर्मूला को एक बार देखना भिजाए लगे बेेरिंग कैपासिटी फेलियूर । क्या क्या देखना सब्सक्याइग अब्सक्रेडिया क्यों होता है प्रसकक्रेद्ट में प्लेट लोट टेस्ट को देखनान प्लेट क्लेटलो टेस्ट कि यहां प्लेट का सईज कीतना होता है कौन सा टाइप आप आप सोयल हम लोग यूज करेंगे इसका फ्रॉर्मूला देखना सबसे जो important formula है यह जो formula है जो कि granular soil के लिए यूज करता है और clay soil के लिए यूज करता है तो यह बहुत बार पूछा गया है पीसी एक्जाम में बहुत फेवारेट टॉपिक है प्लेट लोड टेस्ट को अच्छा से पढ़ना ठीक है इसके बाद foundation का सेट्लमेंट है foundation settlement के अंदर क्या क्या देखना है हम लोग का देखना तीन को चार को ग्राफ है जैसे कि हम लोग तो मिलेगा तो दो दो कॉछेशन है कि कोईलेस्ट का डैगरम तुम लोग मिलेगा वह सबसे एक तुम्हारा में लेगा सेट्लमेंट डाग्राम एक मिलेग उसके अंदर ही मिलेगा तुम लोग का इंटर मोलीकूलर करनेक्शेंजर्स या एट्रक्शन्स तो दो कोनों का डागराम को आछा से देखना ठीक है कॉन सा तो के लिए कॉन सा डागराम उप्यूग यह तो है यह ध्राप्ट हम न के लिए एक भैलू होता है है single हमार के लिए होता है drop हमके लिए 2.5 होता है और single हमार के लिए .25 होता है तो इसको एक बाद देखना यहां से question आता है इसके बाद क्या देखना इसके बाद बहुत important जो चोड़ो नीवेरिकल के लिए आ सकता है one like question वो होता है क्या spacing of pile फी settlement कितना होता है पाइल के अंदर block and individual pile failure क्या होता है कौन-कौन सा कारण ये आता है settlement of pile क्या है इसके बाद last हम लोग देखेंगे कि negative skin friction क्या होता है negative skin friction के लिए बहुत important एक topic है ये तो यहां से question आएगा ही confirm मान लो एक तो इसको अच्छा से देखना negative skin friction कैसे होता है क्या कौन-कौन सा direction में होता है उसको होने के कारण surrounding soil के अंदर क्या effect पड़ता है ये सब चीज़ को देखना है ये सब चीज़ देखने के बाद जो भी हम लोग और एक चीज़ हम यहां पर include करेंगे जो कि मेरा soil mechanics है वह पूरा पूरी complete हो जाएगा और जो भी वीडियो यहां पर हम वीडियो के अंदर जो भी point discuss किये है उसको एकदम thoroughly वहां से जाकर question को देखो उसको theory को पढ़ो कोई भी conceptually problem है तो मेरा वीडियो है नीचे उसको जाकर दे सकते हो description में उसका link देदेंगे फिर उसके बा इसको complete करो इसके बाद हम लोग next वीडियो ले आएंगे जो की मेरा होगा environmental engineering के उपर क्योंकि हम लोग जानते ही है soil mechanics, environmental engineering, highway, transportation engineering, fluid mechanics, survey यह सब बहुत important topic है PSC के अंदर तो यह जो important topic है इसको पहले हम लोग cover up करेंगे तो आसा करते है बहुत जल्दी हम लोग मिलेंगे और अच्छा जाएगा तो ठीक है मिलते हैं next वीडियो में thank you please subscribe my channel civil engineering academy और बहुत ज़्यार कीजिए यह channel को चलिए मिलते हैं next वीडियो में